Swing trading का एक और इंपॉर्टेंट वीडियो में आपका स्वागत है। क्यों हम लोग को एफएनओ छोड़कर शिफ्ट होना पड़ेगा स्विंग की तरफ? आपको पता है जैसे कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने जो अनाउंस किया उसके अकॉर्डिंग आपको पता होना चाहिए कि अभी जो कॉन्ट्रैक्ट आप ऑप्शन बाइंग करते हो, एक लॉट बाई करने के लिए अभी अगर आपको तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये लग रहा है, कुछ दिन बाद वो ऑप्शन चार्ज, अगर ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट आप बाई करोगे, कॉल बाई करो या फिर पुट बाई करो, वहाँ पे आपको चार्ज लगने वाला कहीं ना कहीं मैं बताऊँ तो तीस हज़ार से चालीस हज़ार रुपया लगना चाहिए। आपके अकाउंट में तीस हज़ार चालीस हज़ार रुपया होगा तो आप एक लॉट में ट्रेड कर पाओगे, नहीं होगा तो आप ट्रेड नहीं कर पाओगे। इसलिए टाइम आने से पहले अच्छे स्ट्रेटजी पे आ जाओ, शिफ्ट हो जाओ अगर शिफ्ट करना है तो। तो मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए दो चीज़ बेस्ट हो सकता है, या तो आप Swing trading की तरफ शिफ्ट हो सकते हो या तो आप CRYPTO फॉरेक्स में जा सकते हो। अगर आपको CRYPTO फॉरेक्स में इंटरेस्ट होगा तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से हमारे साथ अकाउंट ओपन कराकर हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो, आपको कोर्स भी फ्री में मिल जाएगा। साथ में अगर आपको इसके बारे में बात करूँ कि जब हम लोग स्विंग ट्रेड करेंगे तो हम लोग को कौन सा स्टॉक में ट्रेड करना चाहिए, कहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, हमें क्यों Swing trading करना चाहिए, पूरा डिटेल में कोर्स होने वाला है। वीडियो में आप लास्ट तक बने रहना, आपको सब कुछ मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। और साथ ही मैं आपको बता दूँ कि आपको मैं अभी स्क्रीन पर लेकर चलूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि जो मैं अभी आपको एफ एन ओ ट्रेडिंग के बारे में बोला हूँ, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है, वो क्यों बोला है, कब चेंज होने वाला है, क्या चेंज होने वाला है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। और आपको जो वीडियो बताऊँगा उसके साथ मैं आपको SCREENER भी देने वाला हूँ। SCREENER को आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, SCREENER को यूज़ करके आप स्टॉक को फाइंड कर सकते हो। सेटअप मैं बता दूंगा कौन सा सेटअप पे आपको ट्रेड करना है। तो चलिए अब क्या करते हैं, पहले स्क्रीन पे आते हैं। यहाँ पे आप देखोगे स्क्रीन पे हम लोग आ चुके हैं। स्क्रीन पे आने के बाद आपको कुछ कुछ चीज़ देख रहे होंगे, पहले आप यहाँ पे पढ़ लो, फिर हम लोग चलेंगे SCREENER की तरफ, या फिर हम लोग देखने की कोशिश करेंगे क्या हमारा मोटिव हो सकता है आज के वीडियो का, या फिर हम लोग कौन सा वीडियो से लर्न कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एफ एन ओ ट्रेडिंग का बैंड बचने वाला कहीं ना कहीं आपको पता होगा। कैसे बैंड बचने वाला है कि अब आप कॉन्ट्रैक्ट जो बाई कर सकते हो, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट आपका जो बाई होगा एफ एन ओ ट्रेडिंग में बहुत महंगा होने वाला है। दो इंटरवल में चेंज होने वाला है। यहाँ पे स्क्रीन पे आपको समझ में आ रहा होगा दो इंटरवल में चेंज होने वाला है। सबसे पहला जो इंटरवल होगा उसमें क्या होगा, फर्स्ट फेज में क्या होगा, उसमें इंक्रीज होगा। आप यहाँ पे देखोगे फेज़ वन में क्या होगा, phase one will see the minimum contract increase to be interval of fifteen to twenty lakh after six month. छः महीने के बाद क्या होगा, सेकेंड फेज आएगा, उसमें क्या होने वाला है, बीस से तीस लाख में होने वाला है। मतलब ये बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और आपको ये प्रॉब्लम है कि आपको ये समझ में आ रहा है कि बहुत सारे ट्रेडर को प्रॉब्लम होने वाला है इससे। अगर हम लोग आते हैं Swing trading की तरफ तो हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आता है ना कि हमारे पास जो स्टॉक आता है वो ऑलरेडी मोमेंटम कर चुका होता है, हमें पता ही नहीं चलता है कि इसमें हमने ट्रेड कहाँ करें। आपको क्या लगता है कि मैं यहाँ पे बाई कर लेता तो यहाँ पे मैं अभी तक निकल चुका होता, इतना बड़ा प्रॉफिट मैं ले चुका होता, बट मैं अभी तक ले नहीं पाया, मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा। तो इसीलिए आज का वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपको जो सिखाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ, अगर आप सेटअप के साथ SCREENER के साथ देख लेते हो, कंप्लीट अगर देख लेते हो, आपका कहीं ना कहीं लाइफ चेंज होने वाला, गेम चेंजिंग आपका वीडियो हो सकता है। देखिए यहाँ पे हम लोग करने क्या वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा SCREENER का, वो SCREENER कहीं ना कहीं आपको ये मिल जाएगा। ये SCREENER का आप पहले पढ़ो ये क्या है, मैं आपको वन बाई वन बताता भी चलूँगा, साथ में आपको समझा भी दूंगा कैसे हम लोग यूज़ करेंगे और कैसे हम लोग यूज़ करके इसमें प्रॉफिट बना सकते हैं।
देखोगे near all time high scanner. आप ये बस मत समझना कि ये ऑल टाइम हाई है तो मैं बस कॉल बाई कर लूँगा या फिर मैं क्या करूँगा ट्रेड में लॉन्ग कर लूँगा, ऐसा नहीं होता। आपको समझना पड़ेगा कि आप जहाँ पे बाई करने वाले हो कौन सा पोजीशन आपके लिए है, आप जहाँ पे बाई करें वो सही पोजीशन है भी कि नहीं बाई करने के लिए, ये भी आपको देखना पड़ेगा। जैसे एग्जांपल समझिए, ये जो ऑल टाइम हाई स्कैनर है ये काम करके क्या देगा आपको। अगर आप देखोगे तो स्टॉक कहाँ पे पास करेगा, कैश में। आप इसको कैश में कर लो, आप इसको फ्यूचर में कर लो, निफ्टी 500 में कर लो, 200 में कर लो, 100 कर लो, या फिर आप कर लो निफ्टी 50 में, कहीं भी आप कर सकते हो जहाँ पे आपका करने का मन करे वहाँ पे। Daily close less than equal to monthly max 52 week high होना चाहिए। Daily close greater than equal to monthly max 52 week high होना चाहिए। नंबर कितना है, 0.1 से होना चाहिए। डेली वॉल्यूम जो है वो 100 से एबव होना चाहिए। इतना आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो मैं चार्ट के ऊपर आपको वन बाई वन स्टॉक समझाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा और हमें बाई कैसे करना पड़ेगा। एग्जाम्पल समझिए, मैं सबसे पहला स्टॉक यहाँ से सर्च करके लेता हूँ। छोड़िए, यहाँ पे अब काफ़ी अगर मुझे स्टॉक मिल रहा तो यहाँ पे आकर मैं क्या करूँगा, मान लीजिए मैं फ्यूचर में आ जाता हूँ, ठीक है। फ्यूचर में यहाँ पे मैं स्कैन कर लेता हूँ। फ्यूचर में स्कैन करने के बाद सबसे पहले मेरे पास क्या रहा, नौकरी। नौकरी को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी, अपने चार्ट पे आऊँगा और यहाँ पे जाके मैं नौकरी लिख दूँगा। मेरे सामने नौकरी का चार्ट आ चुका है। अब क्वेश्चन ये होगा कि जब मार्केट ऑलरेडी इतना ऊपर है तो हम लोग ट्रेड कहाँ पे करेंगे, ठीक है। मार्केट कहाँ पे है, आप जैसे ने स्कैनर का नाम सुना, नियर ऑल टाइम हाई रहेगा मार्केट, ये आप देखोगे यहाँ पे, ये हमारा था ऑल टाइम हाई, ठीक है। मार्केट का ये था ऑल टाइम हाई और वहीं पे मार्केट कहीं ना कहीं मूव कर रहा है। इसको मैं वन मंथ में अगर कर दूं तो आपको और ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा कि इससे पहले कभी इतना ऊपर मार्केट नहीं आया था। इस हाई को अगर आप देखोगे तो ये हाई कहाँ पे है, ये मंथ का हाई अगर आप देखोगे तो ये है कहीं ना कहीं seventy six sixty five, sorry seventy four sixty five पे। तो यहाँ से मैं ले जाऊँगा इसका हाई पे, इधर गया हाई 7465, यहाँ पे मैं मार्क कर दूंगा 7465, ठीक है। इसको मैं मार्क कर दिया जो पहले का हाई था। अब देखना, बस ये नहीं होगा कि ब्रेकआउट में आप ट्रेड कर लोगे, आपको करना क्या क्या पड़ेगा ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको तो स्कैनर में दे दिया, जो स्कैनर को यूज़ करके आप ये चीज़ देख सकते हो कहाँ पे आपको ट्रेड करना है। अब देखो कि हम लोग स्ट्रेटजी क्या यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, वन वीक का टाइम फ्रेम में स्विच करना है। वन वीक का टाइम फ्रेम स्विच करोगे तो आपको क्या दिखेगा, ये मार्केट क्या कर रहा है, ये डायरेक्ट वी शेप रिकवरी या फिर आप बोलो इस तरह से रिकवरी करके मार्केट ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने का कोशिश कर रहा है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सीपीआर लगाने वाले हैं। कौन सा सीपीआर लगाएंगे, ईयरली सीपीआर लगाने वाले हैं, ठीक है। क्यों लगाएंगे ईयरली सीपीआर ये भी मैं आपको बता दूंगा। इधर कुछ नहीं करना है, डीसीपीआर में भी जाकर ईयरली लगा लेना और सिंपल मूविंग एवरेज लगा लेना है।
तीन चीज़ हमने यहाँ पे लगा ली है। जब हम लोग यहाँ पे ईयरली सीपीआर लगाते हैं तो हमें क्या समझ में आता है कि मार्केट कहीं ना कहीं क्या काम कर रहा है, यहाँ पे मार्केट कहीं ना कहीं मंथ ईयरली सीपीआर के ऊपर है, मूविंग एवरेज के ऊपर है, डीसीपीआर के ऊपर है। ये पूरा हमें बता रहा बुलिश मार्केट है। बट जब हम लोग यहाँ पे ईयरली सीपीआर यूज़ कर रहे हैं ना, तो हमें कंफर्मेशन समझ में नहीं आ रहा कि मार्केट में हम लोग का एंट्री कहाँ पे बनेगा, क्योंकि ईयरली सीपीआर काफ़ी दूर है कैंडल से। तो अब हम लोग का काम क्या हो सकता है, अब हम लोग यहाँ पर डेली सीपीआर यूज़ करेंगे। जब हम लोग sorry daily time frame use करेंगे, डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग यहाँ पे आके मंथली में स्विच हो जाएंगे और यहाँ पे हम लोग मंथली में स्विच हो जाएंगे, ठीक है। क्यों मंथली में स्विच हो रहे हैं? क्योंकि मंथली सीपीआर जस्ट अभी बना हुआ है, ज़्यादा दिन हुआ नहीं है यहाँ पे। मंथली सीपीआर में अगर हम लोग स्विच करते हैं तो कहाँ पे हमारा मंथली सीपीआर बनता है आप देखोगे, आपको मे भी नहीं दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं कैंडल को थोड़ा सा हटा देता हूँ थोड़ा देर के लिए, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखोगे ये हमारा मंथली सीपीआर, और मंथली सीपीआर क्या है, काफ़ी नैरो है, ठीक है, नैरो सीपीआर है मंथली। मतलब ये आपको बता रहा है कि नौकरी में बहुत अच्छा एक मोमेंटम आ सकता है। कौन सा डायरेक्शन का आ सकता है, आपको यहाँ पे मूविंग एवरेज के अकॉर्डिंग दिख रहा होगा। हम लोग यहाँ पे क्या क्या यूज़ कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे सीपीआर यूज़ कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे मूविंग एवरेज यूज़ कर रहे हैं। जब भी ट्वेंटी मूविंग एवरेज के ऊपर कैंडल होगा, ठीक है, या फिर नियर में होगा, हम लोग हमेशा बाइंग के लिए देखेंगे। अब देखिए ये हमारा है ऑल टाइम हाई और ये मार्केट में है, अगर आप देखोगे तो प्रीवियस मंथ हाई, मतलब इसके ऊपर मैं एंट्री करने के लिए मंडे को ट्राई कर सकता हूँ। कहाँ पे एंट्री करूँगा, इस पोजीशन पे मैं एंट्री कर सकता हूँ, ठीक है, इस पोजीशन पे मैं एंट्री अपना बना सकता हूँ। अगर आपको एक चीज़ मैं और बताऊँ कि अगर जो इंडिकेटर यूज़ करके मैं ट्रेड कर रहा हूँ या फिर आपको मैं समझा रहा हूँ, अगर आपका इसको पूरा डिटेल में अगर आपको चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। आज के लिए ऑफर है, आज रात में ये ऑफर ख़त्म भी हो जाएगा। अगर आपको ज्वाइन करना हो तो ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आपको तीन तीन सीपीआर का कोर्स मिल जाएगा, जो कहीं ना कहीं थर्टी फाइव फोर्टी आवर का कंटेंट मिलेगा। साथ ही साथ आपको एडवांस सीपीआर इंडिकेटर मिल जाएगा, जिसको यूज़ करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे एक परफेक्ट ट्रेड कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे, ध्यान दोगे तो मंथली सीपीआर में मूविंग एवरेज यहाँ पे है और डी सीपीआर हम लोग अगर यहाँ पर जाकर, अगर यहाँ पे आपको मैं दिखाऊं तो हम लोग क्या किए हुए हैं, इसको मंथ किए हुए हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि सारा कंफर्मेशन हमारे साइड है कि हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। लेकिन क्या इतना बड़ा स्टॉप लॉस लेंगे? नहीं। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अब अब हम लोग आएंगे वन आवर का टाइम फ्रेम में। वन आवर का टाइम फ्रेम में यहाँ हम लोग लगाएंगे वीकली सीपीआर। तो क्या हम लोग वीकली लगाने वाले हैं? बिल्कुल नहीं, हम लोग फ्यूचर वीकली लगाने वाले हैं, क्योंकि आज के दिन है संडे और नेक्स्ट वीक का सीपीआर हम लोग को देखना है। तो यहाँ से पहले मैं वीक में चेंज कर देता हूँ, ये नहीं भी करोगे तो तब तब भी चलेगा। और इधर में आकर फ्यूचर सीपीआर में यहाँ पर आकर मैं टिक करूँगा, यहाँ पे कर दूंगा वीकली, यहाँ मैं डाल दूंगा थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी फोर यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। अब देखिए कैसे आपको मेरा इंडिकेटर हेल्प कर सकता है या फिर मैं बोलूँ कि सीपीआर आपको कैसे हेल्प कर सकता है, वो आप देखो यहाँ पे। एंट्री आपका कहाँ पे होगा, ये सीपीआर का पोजीशन बना हुआ पहले से ये ग्रीन जोन आ रहा था, सीपीआर का पोजीशन बना हुआ है। अगर मार्केट फॉल भी करता है ना तो यहाँ तक आप बाइंग ही कर सकते हो, ठीक है। ये पूरा जोन आपके लिए बाइंग हो गया। और सबसे अच्छा कल के दिन का कंडीशन क्या होगा कि अगर मार्केट इन एनी सिनारियो कल के दिन मार्केट क्या होता है, फ्लैट खुल जाता है इस पोजीशन पे, ठीक है। अगर हल्का सा भी फ्लैट खुल जाता है या फिर गैप डाउन भी करता है तो यहाँ पे आपका एंट्री होगा। स्टॉप लॉस आपको बड़ा क्यों लग रहा है यहाँ पे, क्योंकि हम लोग यहाँ पे स्विंग ट्रेड करने वाले हैं, ठीक है। आपको मंडे का भी मोमेंटम मिल सकता है बड़ा बड़ा, बाकी अगर मार-, मार्केट मंडे का मोमेंटम नहीं करता तो ट्यूसडे वेडनेसडे कहीं का मोमेंटम मिलेगा। और अगर ये दोनों लेवल ब्रेक हुआ, आप देख रहे हो कैसा स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस दिया है, ये लेवल अगर ब्रेक हुआ तो हम लोग का ये टारगेट होगा, और ये लेवल अगर ब्रेक हुआ तो ऑल टाइम हाई अगर ब्रेक हुआ तो हम लोग को बहुत बड़ा टारगेट मिल सकता है। तो हम लोग यहाँ से मान सकते हैं कि हम लोग को यहाँ पे वन इस टू सिक्स मिल जाएगा तो काफ़ी हमें यहाँ पे मिलेगा। बाकी हम लोग यहाँ पे टी एस एल अपना कर सकते हैं, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चेंज कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर मान लीजिए मुझे मंडे को एंटर करना होगा और यहाँ पे जो मैं स्टॉप लॉस देख रहा हूँ वो काफ़ी मुझे बड़ा मिल रहा है स्टॉप लॉस, कितना पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल रहा है, 70 पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल रहा है, बट मैं चाह रहा हूँ कि स्टॉप लॉस को और थोड़ा छोटा कर दूँ, तो मैं कैसे कर सकता हूँ। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, 15 मिनट का टाइम फ्रेम पे आएंगे और यहाँ पर जाके जहाँ पे वीक सेलेक्ट है इसको मैं डे कर दूंगा, चाहे इसका भी ज़रूरत नहीं, इसको मैं थोड़ा देर के लिए हटा देता हूँ, इसको मैं डे कर देता हूँ और यहाँ पे 75 कर देता हूँ। क्यों मैं कर रहा हूँ 75, क्योंकि मार्केट अभी बंद है, इसलिए मुझे कल का सीपीआर देखना पड़ेगा। कल का सीपीआर अगर मैं देख रहा हूँ तो कहाँ पे है ये, देखो कल का सीपीआर क्या है, यहाँ से असेंडिंग सीपीआर, ये आपको एक ट्रेंड लाइन आता हुआ दिख रहा। अगर हम लोग को इस पोजीशन में एंट्री मिलता है, ठीक है, जहाँ पे है, तब हमारा स्टॉप लॉस इतना ही बड़ा होगा। लेकिन अगर दो जगह पे एंट्री मिलता है, एक इसके हाई पे, तो हम लोग का स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, यहाँ से स्विच होकर हमारा स्टॉप लॉस आ जाएगा कहाँ पे, 20 मूविंग एवरेज के नीचे या फिर 50 के नीचे। क्या अभी परफेक्ट कंडीशन है मार्केट को ऊपर मूव करने के लिए? बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं है परफेक्ट कंडीशन? क्योंकि अभी अगर आप देखोगे तो 20 सिंपल मूविंग एवरेज किससे नीचे है, 50 से नीचे है। और साथ ही साथ आप यहाँ पे देख रहे हो कि डब्ल्यू पैटर्न फॉर्मेशन में यहाँ पे कैंडल रुका हुआ है। अगर कल के दिन मैं जो बात बोल रहा हूँ कि अगर कल के दिन फ्लैट ओपनिंग हो जाता है, थोड़ा सा ही मार्केट नीचे आता है, ट्रैप करने की कोशिश करता है, इतना छोटा स्टॉप लॉस आपका बनेगा। सोच लो, आप खुद सोचो कि 26 पॉइंट का अगर आपको स्टॉप लॉस बन रहा और साढ़े चार सौ, पाँच सौ पॉइंट आपको मिल रहा है, ये तुरंत एक दिन में दो दिन में नहीं मिलेगा, बट बहुत स्ट्रांगली काम करेगा, बहुत अच्छा मोमेंटम आपको करने वाला है। आई थिंक आपको मैं समझाने में सक्षम हूँ कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, क्या समझाना चाह रहा हूँ कि कैसे आप सीपीआर यूज़ करके एक अच्छा सा मोमेंटम ट्रेडिंग कर सकते हो, आप स्विंग ट्रेड कर सकते हो। अब मैं आता हूँ नेक्स्ट स्टॉक पे। नेक्स्ट स्टॉक अगर मैं यहाँ पे चेक करता हूँ।
तो हमारे सामने आता है इंडियन सीमेंट। क्या हम लोग डायरेक्ट फाइव मिनट पे आकर ट्रेड करने शुरुआत कर देंगे? बिल्कुल नहीं। हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे वन मंथ का टाइम फ्रेम पे जाएंगे। क्यों हम लोग वन मंथ का टाइम फ्रेम पे जाएंगे? क्योंकि हमें पता चलेगा यहाँ पे कि मार्केट का ऑल टाइम हाई कहाँ पे था। इसको अगर हम लोग वन मंथ टाइम फ्रेम पे आते हैं तो यहाँ पे हमें समझ में आता है कि इधर कहीं ना कहीं ऑल टाइम हाई था बना हुआ, ठीक है। ये हमारा ऑल टाइम हाई हो गया। अब हम लोग आते हैं वन वीक का टाइम फ्रेम। वन वीक में टाइम फ्रेम में देखेंगे कि मार्केट में जहाँ पे ऑल टाइम हाई बना हुआ है, ठीक है, ऑल टाइम हाई मार्केट का जहाँ पे बना हुआ वहीं पे अगर आपको देखना देखने होगा तो आपको समझ में आया कि ऑल टाइम हाई के पास ही मार्केट अभी है। अगर इसको ब्रेक किया तो मार्केट क्या करेगा, और बड़ा रैली करेगा। आप ये मत समझना कि मार्केट यहाँ से रैली करके निकला है तो यहाँ पे जाकर रुक जाएगा। रुकेगा तो और बेस्ट है, उसके बाद ब्रेकआउट देगा तो और बड़ा मोमेंटम देगा, छोटा सा स्टॉप लॉस। मैं बस आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्विंग ट्रेड करोगे तो छोटा स्टॉप लॉस के साथ बड़ा टारगेट कैसे ले सकते हो। अब देखिए यहाँ पे जब हम लोग वन वीक का टाइम फ्रेम आएंगे, सेम हम लोग का यहाँ पे क्या कंडीशन करना पड़ेगा, मैं इधर ही कर लेता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ईयरली सीपीआर लगा देता हूँ, ठीक है। ईयरली सीपीआर यहाँ पे मैं लगा दिया, इसका भी ज़रूरत नहीं है, इसको मैं ईयरली कर देता हूँ, ईयरली सीपीआर लगा देता हूँ। अब मुझे क्या समझ में आ रहा है, ईयरली सीपीआर कैंडल से काफ़ी दूर है और यहाँ पे फाइनली मेरा एक सपोर्ट बन रहा है। तो मुझे कुछ कंफर्मेशन ईयरली सीपीआर के अकॉर्डिंग नहीं दिख रहा कि मैं कहाँ पे ट्रेड कर सकता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, वन आवर का टाइम, वन डे का टाइम फ्रेम में आ जाऊँगा और यहाँ पे लगा दूंगा मंथली सीपीआर, यहाँ पे लगा लूँगा मंथली सीपीआर और इधर भी मैं कर दूंगा इसको मंथली। क्या मंथली में कुछ समझ में आ रहा? बिल्कुल समझ में आ रहा है। क्या मंथली में हमें समझ में आ रहा है वो देखिए, बहुत अच्छा पैटर्न बना हुआ, बहुत अच्छा, जिसको आप कितना भी अच्छा बोलो ये बहुत अच्छा पैटर्न बना हुआ। क्यों बना हुआ आप देखो यहाँ पे, ये आपको बता रहा है कि मार्केट में हाई प्रोलाटिपी हो चुका है, मार्केट नीचे गिरा, मार्केट ऊपर गया, अब ये पुल बैक ले रहा, फिर मार्केट ऊपर जाएगा और मार्केट यहाँ तक भी आएगा तब भी मार्केट में एक बाइंग सिनेरियो में बना रहेगा। आपको बाइंग के लिए देखना है। अब आपको एक चीज़ मैं बताने की कोशिश करता हूँ, जैसे देखिए यहाँ पे आपको क्या दिख रहा होगा कि मार्केट क्या किया, यहाँ पे पहले एक रेसिस्टेंस टाइप से बनाया था, इसको ब्रेक किया, फिर मार्केट आके वहीं पे सपोर्ट ले रहा है। और वहाँ पे क्या है जो मार्केट वहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, उसके लिए अगर आप देखोगे यहाँ पर अगर सीपीआर आप लगाओगे तो आपको क्या समझ में आएगा, यह हमारा मंथली सीपीआर है, ठीक है, इस मंथ का सीपीआर है, अगस्त का यहाँ पे सीपीआर है। और जब सीपीआर के मार्केट ऊपर है, डीसीपीआर के मार्केट ऊपर है, तो मार्केट कहीं ना कहीं बुलिश है। और अगर मार्केट इसको ब्रेक कर देता है, मार्केट 385 को अगर ब्रेक कर देता है, तो फिर न्यू ऑल टाइम हाई आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। अब क्वेश्चन ये होता है अगर हम हमें इसमें एंट्री करना होगा तो हम लोग कैसे एंट्री करेंगे। फिर से हम लोग आएंगे वन आवर का टाइम फ्रेम पे, वन आवर का टाइम फ्रेम पे आएंगे और यहाँ पे हम लोग सीपीआर लगा लेंगे। सीपीआर में इधर आएंगे, हमें कर लेना है वीक, हमें कर देना है थर्टी फोर और इसको मैं ऑन कर लेता हूँ।
ठीक है, आपके सामने मैं ऑन कर दिया हूँ। अब मेरे पास सीपीआर आ रहा है। सीपीआर का वैल्यू क्या है सर, थोड़ा आप देखना एक बार। ये आप यहाँ पे देखो क्या है, three seventy two point zero zero, three seventy two point zero two zero three, मतलब ये very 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 narrow CPR है। इससे अच्छा नैरो सीपीआर आपको नहीं मिल सकता है, इससे अच्छा मार्केट का मोमेंटम नहीं मिल सकता है। आप सोचो कि मैं आपको ऑल टाइम हाई का स्टॉक दे रहा हूँ, आप सोचो कि मैं आपको ऐसा स्टॉक दे रहा हूँ कि एक बार अगर ब्रेकआउट कर देगा तो इतना बड़ा बड़ा मोमेंटम दे सकता है। उसी के साथ आप ये सोचो कि अगर मार्केट में आपको नैरो सीपीआर मिल जा रहा है, वो भी वीकली, डेली नैरो सीपीआर की बात नहीं कर रहा हूँ, वीकली, तो क्या ही बड़ा मोमेंटम करेगा। तो अब आपको समझ में आ रहा कि बस आपको ये रेंज का ब्रेकआउट चाहिए, ये रेंज का आपको ब्रेकआउट चाहिए। ये रेंज का अगर ऊपर के साइड ब्रेकआउट करता है, बहुत बड़ा मोमेंटम आने का चांसेस रहेगा यहाँ पे। अब हम लोग चलते हैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे। फाइव मिनट पे आने के बाद हमारा नेक्स्ट काम क्या रहेगा, नेक्स्ट काम हमारा रहेगा, इसको मैं डेली पे चेंज करूँगा और इसको यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ सेवेंटी फाइव पे। इतना आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि मंडे को मार्केट ओपन होगा, फिर सीपीआर का लेवल आपके पास खुद होगा। आज संडे इसलिए मुझे ये चीज़ करना पड़ रहा है। अब आप देखो यहाँ पे, इससे अच्छा मार्केट, इससे अच्छा सिचुएशन आपको इंडियन सीमेंट से अच्छा आपको नहीं मिल सकता है, नहीं मिल सकता, नहीं मिल सकता है। मैं क्यों बोल रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ बार बार, आप समझो। फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे नैरो सीपीआर था, क्या मोमेंटम किया? बिल्कुल नहीं किया। क्यों नहीं किया? मार्केट एक बार मोमेंटम किया, फिर पूरे दिन मार्केट साइड वे हो गया। जब मार्केट पूरे दिन साइड वे हुआ तो अगले दिन आपको और यहाँ पे सीपीआर दिख रहा, जो कि नैरो सीपीआर आपको दिख रहा। अब आपको समझना पड़ेगा, आपको ये देख के मत, आप ये देख के मत समझ लेना कि यहाँ पे मार्केट नैरो था, इससे कम ज़्यादा ये नैरो है। आपको ये भी मैं बता दूँ कि ये भी नैरो सीपीआर है, आप यहाँ से वैल्यू देखकर समझ सकते हो, ये भी नैरो सीपीआर है, ठीक है। डेली में आप वीकली में जैसे देख लिए नैरो सीपीआर है, तो ये भी आप समझ सकते हो कि नैरो रहेगा। क्यों नैरो रहेगा, आपको मैं कंडीशन बताता हूँ। तीन तरह का सीपीआर होता है, एक नैरो, एक वाइड और एक एवरेज। आप इसको वाइड मानोगे तो आपका वो चीज़ होगा कि आप इसमें ट्रेड नहीं कर पाओगे। मैं ये बात क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि नैरो सीपीआर में मार्केट अगर ट्रेंडिंग होता है तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट डे मार्केट ट्रेंडिंग होता है, इसलिए हम लोग उसको नैरो बोल सकते हैं अगर पिछले दिन ट्रेंडिंग नहीं हुआ है तो। आप यहाँ पे देखोगे पूरा ये साइडवे जोन है, अगर ये जोन निकलता है इन एनी सिनारियो, बहुत बड़ा ट्रेड आपको, बहुत अच्छा ट्रेड इसमें आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो आई थिंक आपको मैं समझाने में सक्षम हूँ जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। इतना सारा स्टॉक इसमें, ठीक है, आप जिसमें भी ट्रेड करना चाहो पूरा स्टॉक आपके सामने। अब क्वेश्चन ये आता है कि मेरे पास इतना सारा स्टॉक है, क्या मैं सब में ट्रेड करूँगा? बिल्कुल नहीं। जो काम मैं कर रहा हूँ, जैसे एनालिसिस कर रहा हूँ वैसे आप करो। आपको पूरा एनालिसिस मिलाकर आपको चार से पाँच स्टॉक पकड़ना है, ठीक है, चार से पाँच स्टॉक पकड़ना है और ये स्टॉक को अपने स्क्रीन पे लगा लेना, जहाँ पे मोमेंटम आएगा वहाँ पे ट्रेड करना। ये रिस्क फ्री Trading Strategy है। अगर आप इसमें ट्रेड करना चाहोगे, जैसे मैं आपको बताया उतना अगर टाइम फ्रेम यूज़ करोगे, एनालिसिस करोगे, तो आपको मैं बोल सकता हूँ कि आपका दस हज़ार बीस हज़ार का कैपिटल जो यहाँ पे रहेगा एक लाख भी बन सकता है, दो लाख भी बन सकता है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। आई थिंक मैं आपको समझाने में काबिल हूँ और मैं आपको समझा चुका हूँ कि आपको क्या करना, नहीं करना, कैसे ट्रेड करना है। आपका बस नेक्स्ट काम क्या होता है, आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ से स्कैनर खोलना है। स्कैनर खोलने के बाद आपके पास जो आएगा उसको आप बैक टेस्ट करना, आप ये देखना कि कैसे आप इनसाइड सीपीआर लगा सकते हो, नैरो सीपीआर लगा सकते हो, वर्जिन सीपीआर के अकॉर्डिंग ट्रेड कर सकते हो। सारा कॉन्सेप्ट मैं सीपीआर का कोर्स में डाल चुका हूँ, जो आपको यूट्यूब का प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा, वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें या सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।